मुश्कार दोस्तों अक्सर देखा जाता है चाहें वह लड़का हो या फिर लड़की हमेश अपने शादी का सपना ज़रू सजोते हैं लड़कीों की ख्वाइशे कुछ जादा होती है और लड़कों की ख्वाइशे कुछ कम नहीं होती है अक्सर देखा जाता है कि लड़कीया सूसती है कि उसका ख्याल रखने वाला और उसको समझने वाला उसका लाइफ पार्टनर होना चाहेगे और ऐसी ही लड़कों का सपना होता है कि उसे समझने वाली और उसका ध्यान रखने वाली भी एक उसके घर में एक पहू आ जाए तो लेकिन सपने में कैसे पता चलता है कि आप का विवा होने वाला है या नहीं अज मैं बताती हूँ इस वीडियो के दोरान के आपको किस तरह के सपने आने पर आपका विवा शिगर होने के संभावना होती है यदि आप अपने सपने में देखते हैं कि आप बहुत ज़्यादा हस रहे हैं, बहुत ज़्यादा खेल रहे हैं और आप नाच भी रहे हैं तो समझ लिजे कि आप की शादी चल्दी ही हो जाएगी. नमबर दो यदि आप सपने में सहर चाट रहे हैं या फिर सहर को किसी चीज में मिक्स करकर खा रहे हैं तो आप सोचें कि आपका विवार चल्दी ही किसी ना किसी से हो जाएगा यदि आपके सपने में कोई आपको सोने के अभूशन या फिर चानदी के अभूशन दे रहा है तो समझ लीजिए कि आपको किसी ना किसी दहनी परिवार में ही शादी होगी यदि आप सपने में देखते हैं कि आपके सपने में कोई लड़की सुन्दर है और अच्छे से बस्तर पहन रखे हैं तो समझ लीजे कि आपकी जीवन में बहुत अच्छी पत्नी आने वाली है जो आपको समझीगी नमबर पाँच यदि आप अपने सपने में देखते हैं कि आप नाओ में बैटे हैं तो समझ लीजिए कि आपका दामपत्ते जीवन बहुत जादा सुप में रहेगा 6. यदि आप सपने में देखते हैं कि आप सुरंग से निकल रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपको दामपत्ते जीवन में बहुत जादा कठिनायों का सामना करना पड़ सकता है 6. यदि आप पुरूश हैं और आप सपने में देख रहे हैं कि आप दाड़ी बनवा रहे हैं या फिर बना रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपके दामपत्य जीवन में भी परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है तो ये हैं सपनों में आप कैसे जान सकते हैं कि आपका विभा होने वाला है या फिर आपके दाबते जीव में परिशानियों का सामना करना पड़ेगा इन सपनों के अकोडियां आप जानिये और मेरी इस वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले